हलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एक्जाम क्रिजर में दोस्तो आज के वीडियो में हम 30 अप्रेल से सम्मंदित उत्तर प्रदिश करेंट अफ्यर और इसके अलावा यूपी एक्जाम के लिए इसके अफ्यर प्रदिश करेंगे और हरे क्वेशन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेशन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है और अगर आपको इसकी पीडियाफ डाउलोड करनी है तो आप हमारी टेलीग्राम गुरूप से इसकी पीडियाफ डाउलोड कर सकते हैं टेलीग्राम गुरूप की लिंक आपको वीडियो का डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं पहला कुश्यन है हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने निमलिकित मैसे के सहर में आक्सीजन निगरानी पडाली इस्थापित की है आप्सन नमबर A है मुंबई B है लखनव C है भोपाल और D है कानपूर इसका जो करेक्ट आंसर है बो है उप्सन नमबर B लखनव उत्तर प्रदेश सरकार ने लखनव में एक आक्सीजन निगरानी पडाली इस्थापित की है इस पडाली के तहत लखनव में ग्रह विभाग में एक कमांड कंट्रोल सेंटर खोला गया है पडाली एक नक्सी पर आक्सीजन टेंकरों की आवाजाही पर लाइव रिपोर्ट की निगरानी करने में मदद करेगी एह टेंकर को भरने में या परिवहन में हो रही देरी का विसलेशन करेगा और सूचित करेगी तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तर पुर्देश सरकार ने लखनव में एक आक्सीजन निगरानी पडाली स्थापित की है और इसका काम क्या होगा तो ये जो पडाली है ये आक्सीजन टेंकरों की आवाजाही पर लाइव रिपोर्ट की निगरानी करने में मदद करेगी और इसके साथ ही टेंकरों को भरने में या परिवहन में हो रही देरी का विसलेशन भी इस पडाली के तहत किया जाएगा और इस पडाली के तहत लखनव में ग्रह विभाग में एक कमांड कंट्रोल सेंटर खोला जाएगा तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है अब दोस्तों ये जो पडाली है ये लखनव में स्थापित की जाएगी तो लखनव के बारे में कुश इंपॉर्टेंट कुश्चन जानते हैं सबसे पहला तो लखनव के उपनाम क्या है तो नवावों का सहर बागों का नगर ये लखनव के उपनाम है और लखनव गोमती नदे के किनारे इस्ते थे ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है कई बार एक्जाम में पूछा गया है और दोस्तो जो प्रदेश की राजधानी है लखनव इससे पहले उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या थी तो इलहाबाद लखनव से पहले उत्तर प्रदेश की राजधानी थी और इसे इलहाबाद से बदलकर लखनव कब किया गया तो आपको अच्छे सी धनकना है 1921 में इल इंपर्टेंट है वो है बतीसमा अधिवेशन और ये जो बतीसमा अधिवेशन है ये 1916 में हुआ था कब हुआ था 1916 में और इस अधिवेशन में मुस्लिम लीग से समझोता हुआ था और दोस्तों ये जो बतीसमा अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता किस ने की थी तो आपक भीम राव अम्बेटकर बिस्विद्याल है ये कहां पर है ये लखनव में इस्ते थे और 1857 के विद्रोह में लखनव से नित्रत तो किस ने किया था तो बेगम हजरत महल ने 1857 के विद्रोह में लखनव से नित्रत तो किया था तो ये जितने भी कुश्यन है लखनव से उसको COVID-19 रोगियों के लिए आइस्थाई देखवाल केंदर के रूप में उपियोग के लिए सम्मंदित राज्य सरकार को देने का फैसला किया है उसका जो करेक्ट आंसर है बहुत है उप्सन नमबर ए अल्पसंख्यक मामलों का मंतरा लए आलप संक्या कारे मंत्राले ने हज हाउस को COVID-19 रोगियों के लिए आइस्थाई देखवाल केंदर के रूप में उपियोग के लिए सम्मंदित राज सरकार को देने का फैसला किया है राजियों को दिये जाने वाले हज समीती हाउस में गुजरात, करनाटक, केरल, दिल्ली, तेलंगाना, पश्यमंगाल, मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश, महरास्ट, जम्बु कस्मीर, तमिलनाडू, राजस्थान, बिहार, जारकंड और तिरपुरा सामिल है तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि अल्प संख्या कार्यमंत्राले ने हज हाउस को, जो हज हाउस होते हैं, उन्हें COVID-19 रोगियों के लिए आस्थाई, देखवाल केंद्र की रूप में उपियोग के लिए सरकार को देने का फैसला किया है और कितने राजियों में तो यह यहाँ पर आप देख सकते हैं अगला कुश्यन है अप्रेल 2021 में आई आई टी कानपूर और किस सहर के व्यग्यानिकों ने ससेप्टिवल, अन्डिटेक्टिड, टेस्टिंग यानि पॉजिटिव और रिमूवड अप्रोच मॉडल लागू किया अप्सन नमबर A है विसाखा पत्नम, B है भोपाल, C है है हैधरावाद और D है बैंगलोरू इसका जो करेक्ट अन्सर है वो है उप्सन नमबर C हैधरावाद भारत में चल रही दूसरी COVID-19 लहर में सक्रिय मामले 14-18 मई 2021 के बीच 38-48 लाग हो सकते हैं यहाँ पर दूस्तों लाग होगा और दैनिक नए संक्रिमन 4-8 मई 2021 के बीच 4.4 लाग के उच्चतम इस्तर पर पहुँच सकते हैं IIT विग्यानकों दोरा एक गड़ती मोडल दोरा आकलन किया गया है IIT कानपूर और हैधरावाद के विग्यानकों ने Susceptible, Undetected, Tested, Positive और Removed Approach सुत्रा मोडल लागू किया है तो आपको अच्छे से ध्यानक ना है कि IIT कानपूर और हैधरावाद के विग्यानकों ने ये मोडल लागू किया है कौनसा तो Susceptible, Undetected, Testive और Removed Approach मोडल और इसके तहट ये बताया गया है कि देश में जो कुरूना के मामले हैं वो 14-18 मई 2021 के बीच 38-40 लाग हो सकते हैं और देनेक संक्रमन अगर देखा जाए तो 4-8 मई 2020 के बीच में 4.4 लाग के उच्छतम इस्तर पर पहुँच सकते हैं अगला कुश्यान है Indian Institute of Human Brand के Advertising Recall in IPL 2021 अध्यान में निमलखित में से कौन सबसे ज़्यादा चर्चित ब्रैंड एमस्डर है Option No. A है रडवीर सिंग, B है M स धौनी, C है विराट कोहली और D है A और B दोनो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Option No. D, A और B दोनो Indian Institute of Human Brands, IIHB के Advertising Recall in IPL 2021 अध्यान में अभीनेता रडवीर सिंग और किर्केटर M.S. धौनी सबसे ज़्यादा चर्चित ब्रैंड एमस्डर है 2021 में लीग की सुरुवात के 10 दिन बाद Indian Institute of Human Brands द्वारा बारसिक IPL Advertising Recall Research का आयूजन किया गया था M.S. धौनी का सैली बार स्कोर पिछले IPL में 82 की तुलना में इस बार 87 था तो दोस्तों आपको ध्यान लगना है कि Indian Institute of Human Brands के Advertising Recall in IPL 2021 के अध्यन के अनुसार जो अभिनेता रडवीर सिंग है और किर्केटर M.S. धौनी ये सबसे ज़्यादा चर्चित ब्रैंड एमस्डर है तो ये आपको अच्छे से ध्यान लगना है अगला कुश्यन है ऑप्सन नमबर A है Amazon, B है Flipkart, C है Jumato, D है Google इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्सन नमबर D गूगल गूगल भारत में चिकित्सा आपूर्ती की सपोर्ट में 135 करूल रुपए देगा गूगल और गूगलर्स मेडिकल सप्लाई के लिए एड़ दरेट गिव इंडिया, एड़ दरेट यूनिसेफ को यह अनुदान दे रहे है गूगल इंडिया ने कहा कि कमपनी भारत में इस्थानिय सरकारों के साथ मिलकर काम करेगी ताकि संकट के समय उनका साथ दिया जा सके तो दोस्तो आपको अच्छे से ध्यान लखना है कि भारत में चिकितसा आपूर्ती की सपोर्ट में 135 करूल रुपाई कौन दे रहा है तो गूगल भारत में 135 करूल रुपाई दे रहा है अब यहाँ पर जो यह गूगल है तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तो गूगल की स्थापना कब हुई थी तो आपको अच्छे से ध्यान लखना है 4 सितमबर कब? 4 सितमबर और 1998 को गूगल की स्थापना हुई थी अब पार्क कैलीफोर्निया सायोग्त राज अमेरिका में इसकी स्थापना की गई थी और दोस्तो वर्तमान में Google के CEO कौन है तो सुन्दर पिचाई वर्तमान में Google के CEO है और दोस्तो गूगल के संस्थापक कौन थे तो ध्यान रखना है Larry Pace और सरगी ब्रिन Google के संस्थापक थे ये Google से related सारी चीज़ें आपको अच्छे सिध्यान रखनी है ये most important है अगला कुश्यान है सबसे कम उम्र की Microsoft प्रमारित पेसेवर बनकर किसने इतिहास रच दिया option number A है इनाया खान, B है अरिस फातिमा, C है अलेना मलिक और D है अनादी मर्जा तो इसका जो correct answer है वो है option number B अरिस फातिमा कराची की चार वर्स की विलक्षर प्रतिभा की धनी अरिस फातिमा ने सबसे कम उम्र की Microsoft certified पेसेवर बनकर इतिहास रच दिया अरिस फातिमा ने Microsoft certified professional MCP परिक्षा में 831 अंक प्राप्त किये जबकि MCP परिक्षा उत्रिनी करने के लिए आवस्यक नियूनतम अंक 700 है अरिस के पिता ने भी बहुत कम उम्र में मील का पत्थर पूरा किया उन्होंने अपनी बेटी की IT में रुशी देखी और इस परिक्षण में उसकी मदद की तो दोस्तों ये कुश्यन भी इंपोर्टेंट है आपको च्छे से ध्यान अकना है कि कराची की जो चार वर्स की विलक्षन प्रतिवा की धनी अरिस फातिमा है ये सबसे कम उम्र की Microsoft Certified Passiver वनकर इसने इतिहास रच दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है चार वर्स की अरिस फातिमा अगला कुश्यन है किस देश ने दस महीनों में पहली बार COVID-19 से समंदित सून्य म्रत्यु दर्ज की है और इसका जो करेक्ट आंसर है वह और इसराइल इसराइल ने दस महीनों में पहली बार COVID-19 से समंदित सून्य म्रत्यु दर्ज की है पिछली बार देश में सून्य म्रत्यु की रिपूर्ट जून 2020 में हुई थी जब देश में लॉकडाउन लागु किया गया था बिस्स के सभी देशों में इसराइल में टीका करन की दर्ज सबसे अधिक है 24 अपरेल 2021 तक इसराइल की कुल आबादी के 53% को वैक्सीन की दो खुराँक मिल चुकी है तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है इसराइल ये ऐसा देश है कि अगर पिछले 10 महीनों में देखा जाए तो वहाँ पर अभी हाली में कोरोना वाइरस के सूनने केसिस दर्ज किये गए यानि वहाँ पर कोरोना वाइरस का एक भी मामला यहाँ पर दर्ज नहीं किया गया तो आपको ध्यान रखना है और इसके साथ ही ये जो इसराइल देश है इसमें टीका करण की दर 20 में सभी देशों की तुला में सब से यह देखे और यहाँ पर दूस्तों वहाँ की जो रखना है कौन से देश है ये इसराइल देश है और दूस्तों इसराइल की राजधानी क्या है तो जेरुसेलम इसराइल की राजधानी है इसराइल की मुद्रा है और इसराइल के जो पी-म है वो कौन है तो बेंजा में नेतन्याहू इसराइल के परधान मंत्री है अगला पूर्पूर्ण समय निदेशक यानि WTD का पद कितने वर्सों से अधिक समय तक एक ही व्यक्ति के पास नहीं रह सकता है। उप्शन नमबर A है 10, B है 15, C है 20 और D है 25 इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उप्शन नमबर B, 15 वर्सों से अधिक। भारतिये रिजर्व बैंक ने बैंकों के लिए सासन पर कुछ निर्देश जारी किये हैं जिनमें निजी बैंक, लगू वित्व बैंक, विदेशी बैंकों की पूर्ण सौमित वाली सहयक कमपनियां सामिल हैं, निर्देशों के अनुसार प्रबंद निदेशक यानि MD और बैंक ने ये निर्देश जारी किया है कि MD, CEO और WTD का पद जो है किसी एक व्यक्ति को 15 वर्सों से अधिक समय तक उसके पास नहीं रह सकता है, अब दूस्तों भारती रिजर्व बैंक की यहां पर बात है, तो रिजर्व बैंक के बारे में जानते हैं, रिजर्व बैंक की स और रिजर्व बैंक का मुख्याला है कहां पर है, तो मुंबई महरास्ट में रिजर्व बैंक का मुख्याला है, अगला कुश्यन है, DRDO ने एकल क्रिस्टल ब्लेड तकनीकी व्यक्सित की और इन में से कितने ब्लेड हिंदुस्तान एरोनॉटिक से लेम्टेड को दिये, अगला क्रिस्टल ब्लेड तकनीकी व्यक्सित की और इन में से 60 ब्लेड हिंदुस्तान एरोनॉटिक से लेम्टेड को दिये, यह DRDO की प्रियोग साला डिफैंस मेटलार्जिक रिसर्च लेवरेट्री के एक कारिक्रम का हिस्सा है, जिन में एकल क्रिस्टल हाई प्रेसर ब्लेड के 5 सेट अगर संख्या में देखा जाए तो 300 विक्सित की गई है, से इस 4 सेटों की आपूर्ती नियत समय पर पूरी की जाएगी, तो दोस्तों आपको ध्यान अखना है कि एकल क्रिस्टल ब्लेड तकनीकी किसकी द्वारा विक्सित की गई है, तो यह DRDO की द्वारा पूर्तमान में जो DRDO का हेड़कॉर्टर है, वो कहांपर है, तो नई दिली में DRDO का हेड़कॉर्टर है, यह भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है, और दोस्तों यह जो DRDO है, यह किसके अधीन कारे करता है, तो आपको ध्यान रखना है, यह रक्षा मंत्रालाय की इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ओप्शन नमबर C उननचासवा चैंडलर गुड गवर्मेंट इंडेक्स में भारत को उननचासवा इस्थान प्राप्त हुआ है यह इंडेक्स एक वार्सिक सूचकांक है जो दुनिया भर में 104 सरकारों की छमताओं और प्रभाव सीलता को मापने के लिए बनाया गया है C G Z I को एक निजी गेर लाबकारी संगटन चैंडलर इंस्टिटीट ओफ गवर्नेंस दौरा जारी किया गया है जिसका मुख्यालय सिंगापुर में है C G Z I सूची में फिनलेंड सबसे उपर है जिसमें पिरतेक देश को 50 से अधिक खुले डाटा बिन्दों पर मापा जाता है तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो चैंडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स है उसमें भारत को 49 इस्थान प्राप्त हुआ है और इस इंडेक्स में पहले इस्थान पर कौन सा देश है तो ध्यान रखना है फिनलेंड इसमें पहले इस्थान पर है और दोस्तों ये जो सूचकांक है इसमें कितने देशों को सामिल किया गया तो 104 देशों को इसमें सामिल किया गया था तो दोस्तों ये थे 30 अप्रेल से समंदित उत्तर प्रदेश करेंट अफियर और इसके अलावा यूपी एक्जाम्स के लिए Most Important करेंट अफियर की कुश्चन जो की हमने डिसकस किये अब हम देखते हैं पिछले वीडियो का कुश्चन जो हमने आपसे पूछा था तो ये है कल के वीडियो का कुश्चन जो हमने आपसे पूछा था खाल ही मैं प्रदान मंतरी मोदी ने किस जिला पंचायत को सर्व स्रेश्ट पंचायत की पुरुसकार से समानित किया इसका जो करेक्ट आंसर था वो Option Number B था सामली जिला पंचायत और लगबग सभी स्टुडेंट्स ने इसके सही जवाब दिये और मैं फिर से कहता हूँ कि जो भी कुश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो तो यह है आज का कुश्चन उत्तर प्रदेश Software Technology Park कहां बनाया जाएगा Option Number A है कानपुर, B है लखनव, C है आगरा और D है नोइडा तो उसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है तो दोस्तो अगर आपको असका वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और अगर चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ ही वेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन अब तक पहुंचते रहे तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, थैंक यू